आज हम लोग बात करने वाले ऐसी इनिवर्सिटीज की जहां पर आप जाब करके स्ट्रेट ओए MBA प्रोग्राम के लिए अप्लाइ कर सकते हैं without worrying about GRE और GMAT MBA के लिए specific list बनाई गई है विकिस हम लोग ने इससे पहले काफी सारी list बनाई जो की बनी थी उन्हें इनिवर्सिटीज के लिए जो की GRE अवोइड करी थी और अक्सुल में से फिर इंजिनरिंग बनाई के लिए तो ऐसी निवर्सिटी जहां पर आप किसी बनाई की standardized list को दिए ठीक है तो उसकी बात करते हैं तो आज अब हम जा रहे हैं वाइंब्राइड.com पर आप देखेंगे तो आप जा करके home page पर जा सक्कें बहुत ईजी आपको यहां से articles का section बल जाएगा articles का section जाते ही यहां पर आप आप देख सेंगे MBA programs waving GMAT in USA और fall spring 2023 इसकी हम बात करने वाले हैं ठीक है तो सबसे पहली university की मैं आपको बात करूंग हो जो यहां पर one of the topmost universities है जो आपको दिखेंगे कार्णी की पिलन काफी लोगों की dream university रह चुगी है बहुत सब्सक्राइड से साथ मैंने बात करी है जो टेपर school of business को actually one of the topmost priorities मांगते हैं की लिस्ट में topmost top five top ten ने आती है और यहां पर आपकी जितने भी रेकेंगे आप MBA में जब GMAT waivers की बाती है usually all conditional तो कैसे conditional है मैं आपको यह बताया था हूँ the condition over here is that the waiver will be granted on a case by case basis the application committee will take a holistic overview of your application का मतलब है कि आप उसमें आपको को contribution करना है as such आप उनको बोलोगी कि मैंने GMAT नहीं दिया है और holistically आपकी application को view करा जाएगा उस आपके application की quality अच्छी है उस case में आपके waiver apply हो जाएगा यहां पर अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको यह भी दिखेगा कि यहां पर लिखा हूँ है कि अगर आपके इसी consulting team के साथ काम करें आपके working with us also we can make that happen for you as well और आपकी application quality इतनी अच्छी होने चीए और holistically आपकी profile इतनी अच्छी होने चीए जिसके बेसिस पर आपको वेवर मेले हो ठीक है चली और किसी उनिवस्टी की बात करते हांगे second university is University of Texas and Austin यह अच्छी में एक रि करेंग इक यहां पर उसके यहां पर ऐसाफ से आपको बिसिकली वेवर के लिए कंके घ्रकाट करा जाएगा बेसिकली अब आपको यहां पर इस डोनों से एक चीज़ पूरी करनी है कंडिशन कि आपने अगर अग्राजुट दिगरी किया तो आपकम के रिकॉर्ट सबत अच ग्यातिकल और कुंटिटिव डिसिछिए अगर आपकी जी पिदिया थी आटी से उपर है थी हा फूर निया उसे उपर है तो आपका तो आपका चांस है करके प्रींडिका ठीकर थी तो टीक टीकित थर्ड इंडियान एपिसपी यहां पर भी इसके आप देखेंगे तो आपको पाटर्न है हमेशा क्वालिटेटिव और अनालोपिकल स्किल्स की बात करी जा रही है हमेशा एक अच्छे जी पीए की बात करी जा रही है इस बैसिस पे ही आपको जीमाट के वेवर्स लेंगे इन मुस्ट केसे अगर आपने सब्सक्राइब करें तो उसको भी अकांट में लिंगे वो नहीं साफ साफ लिए नेक्शे रिवस्टी आपकी इवर्स्टी आप वाशिंग्टन इनका फॉस्टर स्कूल बिसनस आप इसके बारे में देख सकते हैं कंडिशन यहां पर सीधर लिखे हुई है स्ट्रॉंग और इनलिटिकल बिल्टी ए हर उनिवस्टी मांग रही है एक अटिकर अजिए अग्राजूटे ग्राजूटे यह एफ एडवानस दिग्री आपके बास्टेम पील में पर पूस्टेम इसके लावा बेसिकली आपके बस्टेरी दिमस्ट्रेटिगल प्रोफेश सब्सक्राइब प्रोफेशनल गोंग इंसेशन तो लिखी लिए इनको चार साथ चाहिए है उससे आप चाहिए ठीक है दिस इनिवस्टी आपका निक्स्टी नौथ इसनिवस्टी यहां पर आपका जो वेवर है यह अनकंडिशनल वेवर है अनकंडिशनल जीरी जीमाइक मत कि कुछ ऐसा ही ही नहीं है कोई भी है आपने कोई भी बैग्ग्रांद आपक आपका इंपले कर सकते हैं तो डिक है आप बस अद्मिशन रेक्वार्मेंस को एक अकाउंट करना या उनको में करने विट करना आप विडेवर करते हैं यहां पर दार्दन की कंडिशन क्या है इ अर्फिल्छ इस प्रोफिछ के ऐन फिले फिर नेगड और विपयर के लिग अगरियों के और आप जरों के हैं तो आपको छूझा रेट एक एसे स्विट करना हुआ दोरिक यह कुछ आप रहे को यह संज करते हैं आपने दिया है पनी थेस्ट कुर नहीं दिया और उसको आप पर एकेस में आपको यह संजाएций पर आपको यह सब्जाता है यह special that in the Fr speciallyerma leek अगर आप माय साथ काम परे, if you're working with us for the MBA version of the complete application help, we help you end to end, all of your drafts will be done by Ivy League graduates, if you're interested, you can actually go on to the services page over here, and I'll just continue the video in one moment, I just have to do a little bit of advertisement over here, I hope you don't mind, but yeah, कामी है, anyway, so I'm going on to the service page, and I'll show you the complete application help, so this is the complete application help, everything right from your admissions, to your scholarships, to your visa, is covered within the service, and we can make sure, that you get your admit, in time for fall 23, if you want to go for it right now, if you don't have a GMAT, if you don't have anything, you'll have to do it, you'll have to process it, but if you're working with the work experience, it's better, besides everything is covered, end to end, let's continue with the universities on our list now, over here we have point number 8, University of North Carolina, and you can see that you graduated with 3.2 or higher GPA, out of 4, here we have WS evaluation, class, you can see that you are up to 3.2 or not, or if you don't know university, you'll have to give a lot of conversation, or if your consultant is basically going at this, they will be able to let you know exactly how to move forward on this one, okay, Attain an advanced or terminal degree, STEM field, they also need to do it, same thing, five years of professional experience, CFA, CPA, and you should have strong assessment, or LSAT, PCAD, or MCAD scores, so you can see them basically, here you can see requirements, but you don't have to do all the requirements in most cases, because there are many requirements, but if you will do it, it will be good for you, next university in our series is Rice University, Rice University of Jones Graduate School of Business, and you will also offer a conditional waiver, and here you will also have a lot of conditions, STEM degree, terminal degree, MD, JD, PhD, and you will also have a quantitative oriented professional certification, CPA, and CFA, so you will have a preference, you will have a lot of work experience in 5 years, and you will have a good quantitative ability, as compared, as compared, basically, if you do MCAD test or SME test, they will also be concerned, same thing, you will see that, the more you are going to go, the more requirements will increase, okay, finally, point number 10, UCI, University of California, Irvine, here Paul Maraj School of Business, what is his condition, only those students are eligible who have two or more years of full time professional work experience, and a concrete record of academic performance as undergraduate and graduate students, same thing, and that is, you should have a minimum of 2-3 years of work experience, and you should have a GPA on a 4.0 scale, and your performance is good, which is the same maximum universities, if you have to do shortlisting, you should not know which universities you should apply, on your basis, on your profile, where you can go, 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 so you don't need to go for the entire service, you have to have admissions, scholarships, essays, support, no problem, you can go for just the shortlisting service, alright, we have the profile evaluation and university shortlisting service for the exact same reason, and if you need more help, you are always welcome to message me, my number is in the description, we are more than happy to have you on board, alright, apart from that, I am hoping that your applications are good, please subscribe to the channel, follow us on Instagram for many more videos just like this one, and I hope to see you in the next one, goodbye and take care of yourself!